गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का आपका सब्जेक्ट है English और इसमें हम chapter number eleven Shweta's day के बारे में पढ़ेंगे। श्वेता's डे मतलब श्वेता एक लड़की का नाम है, वो अपने दिन के बारे में बता रही है कि वो अपना टाइम पूरा दिन भर कैसे स्पेंड करती है। This is Shweta she is telling about how she spends her day ठीक है, वो अपने दिन के बारे में बता रही है कि वो कैसे स्पेंड करती है। I get up early in the morning at six o'clock वो कितने बजे उठती है मॉर्निंग में? सिक्स ओ क्लॉक यानी छः बजे सुबह उठ जाती है वो। I get ready for my school वो स्कूल के लिए रेडी हो जाती है। I go to school at seven fifteen A M every day वो स्कूल कब जाती है? सेवन फिफ्टीन पे। ठीक है, रोज़ उसका टाइमिंग क्या है स्कूल जाने का? Seven fifteen. I go by bus I stay at school till one P M वो किससे जाती है? बाय बस से, यानी कि बस के द्वारा वो जाती है, क्योंकि उसका स्कूल थोड़ा दूर होगा तो वो बस उसको लेने आती है तो बस से जाती है। I stay at school till one P M और वो कितने बजे तक रहती है स्कूल में? उसका स्कूल टाइमिंग क्या है? वन वन पी एम ठीक है, यानी कि एक बजे तक। I come back home at one thirty P M और वो घर पे एक बजे उसकी छुट्टी हो जाती है वन ओ क्लॉक पे, और फिर वो बस से डेढ़ बजे तक अपने घर पे, वन थर्टी तक अपने घर पे पहुँच जाती है। I eat my lunch then I have some rest वो क्या करती है? आने के बाद में लंच करती है, यानी कि जो सुबह का खाना होता है उसको हम लंच बोलते हैं, और उसके बाद में वो थोड़ा टाइम रेस्ट करती है। इन द आफ्टरनून आफ्टरनून मतलब दिन के समय, ठीक है। I play with my brother for some time वो अपने छोटे भाई के साथ में, जो भी उसका भाई होगा बड़ा छोटा, उसके साथ में वो खेलती है, ठीक है। I love to spend some time with my mother वो कुछ समय अपना मदर के साथ में बिताती है। I start doing my homework at four four o'clock और वो अपना होमवर्क कब स्टार्ट करती है? दिन में फोर ओ क्लॉक पे, यानी कि आफ्टरनून में। I also read story books वो क्या करती है? स्टोरी बुक्स भी पढ़ती है and draw picture after my homework वो अपना होमवर्क कंप्लीट हो जाता है जब उसका स्कूल का होमवर्क, उसके बाद में स्टोरी बुक्स पढ़ती है और फिर पिक्चर्स ड्रॉ भी करती है कुछ कुछ। In the evening at six o'clock अब शाम के समय की बात बता रही है वो कि शाम के छः बजे के अराउंड वो I go to park with my mother and brother वो अपनी मदर मतलब मम्मी के साथ और अपने भाई के साथ में कहाँ जाती है? पार्क में जाती है। There are meet my friends वहाँ वो किससे मिलती है? अपने फ्रेंड्स यानी कि अपने दोस्तों से मिलती है। We play together and and have fun वो क्या करते हैं? सब फ्रेंड्स मिलके एक साथ में खेलते हैं इंजॉय करते हैं बहुत सारा, ठीक है? इंजॉय किस तरीके से? अच्छे अच्छे गेम्स खेल के, झूले झूल कर, इस तरीके से वो इंजॉय करते हैं। My father return home at eight o'clock उसके पापा कितने बजे आते हैं श्वेता के? एट ओ क्लॉक पे। कहाँ से? ऑफिस जाते होंगे तो ऑफिस से वो आठ बजे आते हैं, ठीक है? After taking rest for a while We all sit down of dinner together थोड़ा सा रेस्ट करके उस, वो बता दी कि पापा थोड़ा सा रेस्ट करके we all sit down for dinner together वो एक साथ किसके लिए बैठते हैं? टुगेदर मतलब होता है एक साथ। डिनर मतलब जो हम रात का खाना खाते हैं उसको डिनर बोलते हैं। तो उस, वो कहाँ पे बैठते हैं एक साथ में डिनर के लिए। Then we watch television for some time उसके बाद में वो क्या करते हैं, वो टेलीविज़न को मतलब टीवी देखते हैं थोड़ी सी देर। एट नाइन ओ क्लॉक अब नाइन ओ क्लॉक की रात के नौ बजे की बात हो रही है। My mother gives me a glass of milk उसकी मम्मी उसको क्या देती है फिर रात के टाइम पे दूध दूध का ग्लास मिल्क का। I like it very much और वो बोल रही है, मुझे दूध मिल्क बहुत अच्छा लगता है। It is good for my health ये मेरे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। मतलब ये सभी की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है क्या मिल्क तो सबको मिल्क पीना बहुत ज़रूरी होता है। I go to bed at ten o'clock अब वो किस पे बेड पे चली जाती है, यानी कि सोने के लिए चली जाती है। कितने बजे? टेन ओ क्लॉक पे। आई से गुड नाइट वो गुड नाइट कहती है to all my family members यानी कि फैमिली के सभी सदस्यों को वो गुड नाइट कहती है। तो वो उस तरीके से अपना पूरा दिन स्पेंड करती है। अब है इसकी Worksheet तो पहले आप डिक्टेशन लिखेंगे सारा spend morning evening stay afternoon together इनका। फिर है question number first tick the right statement and cross the wrong one Shweta's gets up seven o'clock क्या श्वेता सात बजे सात बजे उठती है? नहीं, वो छः बजे उठती है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। Shweta goes to school by bus yes वो बाय बस से जाती थी स्कूल ये सही है राइट कर देना। Shweta does not spend time with her mother क्या श्वेता उसकी मम्मी के साथ टाइम स्पेंड नहीं करती थी? नहीं, वो तो करती थी तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। Shweta goes to park in the evening क्या वो पार्क जाती थी इवनिंग में? Yes Shweta's mother give her a glass of milk at night क्या श्वेता की मम्मी उसको ग्लास एक गिलास दूध का देती थी रात में? Yes Shweta takes her dinner with her family क्या श्वेता अपने डिनर अपनी फैमिली के साथ करती थी? Yes yes. तो आपको इस तरीके से फिल करने हैं। You do many activities at specific time of the day write the time when you do the following activities अब इसमें क्या करना है? I get up at आप जितने बजे उठते हैं, आप उसमें टाइमिंग लिखेंगे, ठीक है? अपने हिसाब से अपना टाइमिंग लिखना। I go to school at कितने बजे स्कूल जाते हैं? I come back home at कितने बजे स्कूल से आते हैं? I take my lunch at आप कितने बजे लंच करते हैं वो टाइमिंग लिखना है। I go to bed at तो आप कितने बजे सोने जाते हैं? तो आपको इनको अपने अकॉर्डिंग टाइम सेट लिखना है, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन है answer the following question when who is telling about her day कौन अपने मतलब पूरे दिन की बात कर रहा है? उसके दिन श्वेता अपने दिन की बात कर रही है, ठीक है? When does Shweta get up Shweta कितने बजे उठती है? Six o'clock with whom does Shweta play किसके साथ खेलती है श्वेता?
ब्रदर के साथ खेलती है। Shweta play with her brother. What does Shweta mother give her at nine o'clock? Shweta की मदर क्या देती है उसे नाइन ओ क्लॉक पे? तो यहाँ पर आएगा एक ग्लास ऑफ़ मिल्क, ठीक है, यानी कि दूध का ग्लास देती है। अब है write that activities that Shweta does at the following times. तो जो श्वेता की जो एक्टिविटी हमने पढ़ी है, ठीक है, उसको आपको लिखना है कि सिक्स ओ क्लॉक पे वो क्या करती है, गेटअप यानी कि उठती है। सेवन फिफ्टीन पे वो स्कूल जाती है। तो आपको ये बुक में देख के अपने आप मेंशन करने हैं, ठीक है। मैं नहीं कर रही हूँ, आपको बुक में देखोगे और आप लिखोगे सिक्स ओ क्लॉक पे श्वेता क्या करती है, सेवन फिफ्टीन पे क्या करती है, वन थर्टी पे लंच करती है तो लंच लिखना है, फोर ओ क्लॉक पे वो क्या करती है, होमवर्क करती है, सिक्स ओ क्लॉक पे पार्क जाती है। तो आपको ये पूरा मेंशन करना है, ओके। और कुछ भी कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.